सल्मान खान अर्जुन कपूर सनी देवल ये कुछ ऐसे सेलेब्स हैं जिन्नों ने अपने माता-पिता की दूसरी शादी का समर्थन नहीं किया था सनी देवल धर्मेंदर और हेमा मालनी की प्रेम कहानी बॉलिवुड की रुमैंस बुक में शामिल है ये शादी काफी मुश्किलों भरी रही धर्मेंदर उस समय प्रकाश कौर से शादी कर चुके थे जिन से उन्हें चार बच्चे भी थे जब उन्होंने हेमा से शादी करने का फैसला किया तो बेटे सरी देल को काफी गुसा आया था उसी के साथ अपने माता पिता से दूर ले जाने के लिए उन्होंने अभिनेतरी के साथ लड़ाई भी की थी कौर ने एक इंटर्वीव में ये स्विकार किया कि धर्मेंदर की दूसरी शादी से उनके बच्चे हैरान और परिशान थे और साथ में हेमा के साथ अपने बेते के जहड़े की अफवाओं को खारिज कर दिया सल्मान खान सल्मान खान जब भी अपनी मा सल्मा और हेलन के साथ फोटो शेर करते हैं तो उनका दिल हमेशा पिगल जाता है लेकिन 90's की दशक में स्टार ने स्विकार किया था कि वह और उनके चारों भाई वहन पिता सलीम खान की दूसरी शादी को लेकर बहुत दुखी थे सल्मान ने एक मैगजिन से कहा था मैं ममाज बॉई हूँ मैं उससे दुखी नहीं देख सकता जब मेरे पिता ने दुबारा शादी की तो वह बहुत दुखी थे जब मॉम डैड के घर आने का इंतजार कर दी तो मुझे उनसे नफरत होती फिर दीरे दीरे मा ने उन्हें सुथार करना शुरू कर दिया पिता जी ने हमें समझाया था कि वह अब भी मा से प्यार करते हैं और वो हमेशा हमारे साथ रहेंगे मैं उस समय लगभग 10 साल का था और हमेश सच में हेलन अंटी को सुथार करने में काफी समय लग गया आज हो हमारे परिवार का हिस्सा है हमारा पूरा परिवार एक करीबी की तरह रहता है अरजुन कपूर अरजुन कपूर ने कई बार कहा था उनकी मौम मोना को छोड़ कर श्री देवी से शादी करने के पिता बोनी कपूर के फैसले के वो खिलाफ थे बाप बेटे की जोड़ी ने एक लंबे समय तक टेंशन वाला महौल देखा जिसे हाली में सुधारा गया समझ में नहीं आया कि उनके पिता को अबिनेत्री से क्यों प्यार हुआ। उन्होंने ये भी कहा कि अगर जानवी और खुशी के साथ उनका रिष्टा नहीं होता तो उन्हें कई बातों से नाराजगी होती और शायद अपने पिता के साथ दुबारा नहीं जोड़ पाते। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट कर जरूर बताएं और बाकी खबरों के लिए बने रहें वाट्सअप बॉलिवोड के साथ।